किसी जंगल में एक कौवा रहता था। उसका एक पेड़ पे घोंसला बना रखा था। उस घोंसले में उसके बच्चे रहते थे। वह दिन भर इधर उधर से घूम करके अपने बच्चों के लिए खाना ले आता था। वह रोज इसी प्रकार से घोंसले से निकलकर दूर जंगलों में जाता और फिर वहाँ से दाना चुग करके अपने बच्चों के लिए लेके आता था। उसके बच्चे खाना देखकर बहुत खुश होते थे। एक दिन भोजन ढूंढते ढूंढते वह नदी के किनारे पहुँचा। वहाँ उसने एक रोटी देखी। रोटी देखकर वह बहुत खुश हुआ और रोटी को लेकर अपने बच्चों के पास उड़ चला। वह रोटी लेकर जा ही रहा था कि तभी एक लोमड़ी की नज़र रोटी पर पड़ी। उसके मन में लालच आ गया। वह तरकीब सोचने लगी कि किस प्रकार कौवे से रोटी छीन ली जाए। उसने कौवा को कहा, कौवा भैया, कौवा भैया, आपकी आवाज़ बहुत सुरीली है, आप बहुत अच्छा गाते हो, कृपया एक गाना मेरे लिए भी सुना दो ना। कौवा को आश्चर्य हुआ, लेकिन लोमड़ी के बार बार आग्रह करने पर कौवा गाना गाने लगा और जैसे ही उसने गाना गाया, काव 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 काव, वैसे ही रोटी उससे नीचे गिर गई और लोमड़ी रोटी लेकर भाग गई। कौवा दुखी मन से फिर वापस अपने बच्चों के पास चला गया और उस दिन फिर वे भूखे ही सो गए। कौवा ने बच्चों से कहा कि अगले दिन वह भोजन जरूर लेके आएगा और सुबह होते ही भोजन की तलाश में उड़ चला।